एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत बच्चो आज हम लोग आपको पराएंगे जियोग्राफी का चेप्टर पांच ठीक है ना जियोग्राफी का चेप्टर पांच एक से चार तक अपनोड हो चुका अगर आपने अभी तक उसे नहीं पराए तो उसे भी जाकर के परने ठीक है तो आज का चेप्टर का नाम है खनीज शनसाधन तो अचार ये शुरुआत करते हैं भारत में रगबग कितने खनीज पाय जाते हैं तो एक सतक यानि एक सतक करने का मतनब सौ ठीक है इन में से कौन दोह युक्ट करने का मतनब जिसमें डोहा होता हो जिसमें क्या होत बिनकों नहीं बॉक्साइट में अल्मूनियम होता है तो बचा क्या मैगनीज निमने निखित में कौन ओधात्वी खईज का उधाराना है मतनलब ओधातू ठीक है तो देखिए इसमें आपका हो जाएगा सोना नहीं होगा तीन भी नहीं होगा देखिए ग्रेफाइट भी उप्सान नंबर सी दिया गया तो ग्रेफाइट यहां पे होना तो दोनों चाहिए था ठीक है लेकिन अबरक जो है यह इसमें धातू का कोई गुन नहीं होता है नेकिन ग्रेफाइट में धातू का एक गुन पाया जाता है और यह धातू की तरह कठोर भी होते हैं इसलिए अब आप सोच रहोगे कि ये अबरक क्या है तो आपने कभी गुणान देखा है होली में तो गुणान में देखिए कुछ चमकता हुआ रहता है तो उसी को बहुते हैं अबरक किस खनी को उद्योगों की जननी कहा गया तो उद्योगों की जननी कहा गया नोहा को क्यूंकि नोहा को आने से ही उद्योग शुरू हुआ बिना नोहा का कोई उद्योग संभब नहीं है आप सोचके देखिए किसी भी उद्योग में जाके देखिए बिना नोहा का कुछ भी सं ऑगे अब हम लोग चनते हैं 5 नंबर में 5 नंबर में देखिए क्याक कौन डौ इसक soup का एक उदाहरा ये तो देखिए निगनाइट बी-ीनिस ये कोईन डा का ये किसका कोईन डा कप फिर धिकिए हैमाटाइट आपका रोहा का एक मानें उत्पादन में भात का कौं सा ने तीसरा तर्फ बनाने में कितने में इत्पाद क्या होता है तो इस पाथ होता है है आप ट्रेन का देखे हो ना ट्रेन में जो नोहा का पट्रियार में उप्योग होता है उसी को बोला जाता है इस पाथ तो एक टन इस पाथ बनाने में 10 किलो मैगनीज का उप्योग होता है उरीशा किस खनीज का सबसे बरावत पादक है मैगनीज का ठीक है आगे चनते एनमूनियम बनाने के यह किस खनीज की आब सकता परती है बॉक्साइट ठीक है आगे देखिए देश में तामबे का कुन भंडार एक सो पचीस करोर टन एक सो पचीस टन नहीं एक सो पचीस करोर टन बिहार जारखन में देश का कितना प्रतिसत अवरक का अवसाधि का मतनब होता है कि अवसाध जमा होना यानि वहाँ पर अवसाध के रूप में खनीज बनता है बाद में सिकूर हुआ अप घटित पिंड सा रह जाता है बॉक्साइट भारत में प्राप्त सबसे महत्पूर्ण धात्वीक खनीज कौन सा है अलोहा कटनी खनीज प्राप्ति अस्थान किस राजी में अगर देखी आप मध्धिप रदेश में कभी गए हो गए या अगर आप बिहार से कभी महराश्ट्र की तरफ गए होगे मुंबई तो आपको बीच में ये सभी सहर आएंगे मध्य प्रदेश में जवनपूर, सतना, कटनी, खंडवा, तो ये सभी आपका कहा है मध्य प्रदेश में अब आगे चनते हैं 23 नंबर में, 23 नंबर में हैं सिंडी कौसिस नामक दम घोटू बिमारी किसे होती है खदान कर्मियों को निमनेडी खित में किस खनीज के साथ प्राकिर्टिक गैस पाय जाती है पेट्रोलियम आगे देखिए निम निखित में किस बंदरगा से लोहे का निरियात किया जाता है विसाखा पटनम कनर सब्द कुद्रे मुख का क्या अर्थ होता है घोरे के समान का मुख अब ये मत सोचने जिएगा कि कुद्रा है तो कुट्ता मार देंगे पीतल, अब आगे देखिए, अैसक कोप युप किस खनें, किस उड़्योग में किया जाता है, इस पात बनाने में, बंगाल, रूबी officer, नाम क्या है? कि नाम क्या है बंगान क्या नाम है बंगान तो कि आपनों सोच रहोंगे कि उत्तर क्या होना चाहिए पस्चिम बंगान लेकिन नहीं अभरक आपको सबसे ज्यादा जारखन में मिनता और बंगान डूबी भी आपको जारखन में मिनता कोईने का सर्वोत्तम प्रकार क्या होता एंथ्रेसाइट दूसरा निगनाइट तीसरा बीटू मीनस और चौथा पीट यानि कोई ना चार प्रकार के होते हैं ठीक है जिसमें कि सबसे वरिया होता है एंथ्रेसाइट फिर निगनाइट फिर बीटू मीनस और चार में पीट एक में एंथ्रेसाइट दो में चेप्टर नमबर छो उड़ जाया सकती संसाधन तो धन्यवाद जहन